नमस्कार, मैं भौमिन शुक्ल और आप देख रहे हैं Naya Look. आम आदमी पार्टी के विधायक सोमनाथ भारती एक कार्यक्रम के सिलसिले में रायबरेली पहुंचे। पुलिस ने सुरक्षा व्यवस्था को आधार पे उन्हें कुछ समझाने सिखाने की कोशिश की तो आप विधायक सोमनाथ भारती भड़क उठे। उन्होंने कहा कि योगी आदित्यनाथ तो जाएगा, वह चाहे कुछ भी कर ले। उनके इस बयान से आहत किसी शख्स ने, वो भाजपा का कार्यकर्ता भी हो सकता है या आम आदमी, रायबरेली का आम आदमी, दिल्ली का आम आदमी नहीं, आम आदमी ने उनके ऊपर स्याही फेंक दी। उसके बाद भड़के सोमनाथ भारती ने उसे गंदी गंदी गालियां दी। स्याही घटना के बाद उन पे स्याही किसने फेंकी, इस पे भाजपा का किसी ने बयान नहीं दिया। भाजपा प्रवक्ता और सीएम के मीडिया सलाहकार शलभ मणि त्रिपाठी का एक बयान आया। उन्होंने ट्वीट किया कि गुंडे और मवाली जब खादी पहनते हैं तब जुबान से पहला शब्द यही निकलता है, तुम्हारी वर्दी उतरवा लूंगा। उसके बाद सभी समाचार चैनल के संवाददाता भाजपा प्रवक्ताओं की ओर देखने लगे। भाजपा प्रवक्ता KumarAshokPandey ने क्या कहा उस घटना पर, देखिए पूरी रिपोर्ट। बात
समाचार चैनल के द्वारा मुझे बताया गया कि आज दिल्ली आप पार्टी के विधायक सोमनाथ भारती जी के ऊपर रायबरेली में किसी ने उनका अपमान किया है। उस पर मेरी प्रतिक्रिया मानी, मांगी गई है। जिस हिसाब से मैंने उस वीडियो को जो मुझको भेजा गया है समाचार खबर नवीस चैनल द्वारा, जिसको मैंने देखा है, उसमें एक किसी भी भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता ऐसा काम नहीं कर सकता। पूरी तौर पर यह सस्ती लोकप्रियता हासिल करने का एक षड्यंत्र है जो स्वयं इस विधायक के द्वारा रचा गया। यह विधायक एक कुछ मानसिकता मानसिकता वाले ये विधायक हैं जो अपनी पत्नी को कुत्ते से कटवाते थे, उस पत्नी के साथ भांति भांति प्रकार का अत्याचार करते थे। उनकी पत्नी थानों थानों दौड़ती रही और इस आप व आप पार्टी की सरकार ने उसकी कोई सहायता नहीं की और ना ही उसके किसी कार्यकर्ता ने उसका कोई सहयोग किया। यह इनके संस्कार हैं। दूसरा विषय, जिस प्रकार से उसमें मैंने देखा कि वह माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के लिए जिस अभद्र भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, यह अभद्र भाषा किसी प्रकार से भी राजनीतिक संज्ञा राजनीतिक रूप से राजनीतिक भाषा नहीं है। किसी के लिए भी इस प्रकार का भाषा का प्रयोग करना यह ऐसी भाषा है जैसे कोई गली का गुंडा और कोई लुच्चा इस प्रकार की भाषा का प्रयोग करता है। इसके बावजूद भी उनसे एक सवाल जरूर पूछना बनता है कि वह किस अधिकार के तहत वह वहां निरीक्षण करने पहुंच गए थे। क्या वो रायबरेली के नागरिक हैं? क्या वो रायबरेली के किसी भी व्यक्ति के सहयोग से वहां जा रहे थे? ऐसे मानसिकता के लोग, जो लोग पूरी तरह से कुत्सित मानसिकता के लोग हैं, इनके विरुद्ध जो सस्ती लोकप्रियता पाने के लिए इन्होंने इस प्रकार का षड्यंत्र स्वयं रचा है, मैं पूरी तरह से कहता हूं कि इसमें किसी प्रकार का भारतीय जनता पार्टी के किसी भी कार्यकर्ता का कोई भी हाथ हो ही नहीं सकता, ना है। इनके विरुद्ध माननीय मुख्यमंत्री जी से मैं अनुरोध करता हूं कि इनके विरुद्ध जो इन्होंने भाषा का प्रयोग किया है चुने हुए जनप्रतिनिधि के लिए, इनके विरुद्ध एक मुकदमा कायम करके उसकी जांच होनी चाहिए, वो पकड़े हुए व्यक्ति से उसका पूछा जाना चाहिए और सत्य उजागर होने पर इनके विरुद्ध कठोर कार्रवाई होनी चाहिए, ताकि भविष्य में ऐसे लोग, एक संजय सिंह भी हैं, वो भी भांति भांति का।
बात अगर स्याही की करें तो स्याही केवल आम आदमी पार्टी के ऊपर ही गिर रही है। आम आदमी पार्टी के योगेंद्र यादव हों या कभी बड़े पत्रकार रहे आम आदमी पार्टी के नेता आशुतोष जी, अब सोमनाथ भारती। स्याही और जूता का कनेक्शन आम आदमी पार्टी के साथ क्यों हुआ है ये विधाता जाने, लेकिन कुछ न कुछ इनका कनेक्शन है। ऐसे ही कई खबरों के लिए देखते रहे Naya Look. धन्यवाद।